जी स्टुडेंट्स आज हम बात करते हैं इंटरफेस की इंटरफेस क्या होता है इंटरफेस एक्ट्रेक्ट क्लास ही होती है और जैसे कि हमें पता है कि एक एसी क्लास होती है जिसके अंदर एकसे बहुता है जिसमें एक एक से ज्यादा एकसे क्लास होते है जिसके अंदर और सारे के सारे फंच्शन ही एप्सजेक्ट होते है इसके इंदर कोई एक फंच्शन भी जो एवह ऐसा नहीं हो सकता नहीं कि ज्यसके आपको ये सामने example नजर आ लिए कि हमने ये animal का interface बनाया है ठीक है ये animal का जो interface है ये एक interface है तो जाहरी बात है इसके अंदर जितने भी function होंगे वो क्या होंगे abstract abstract का मतलब कि वो implement नहीं हुए होंगे तो जैसे कि आपको नजर आ रहा है सिर्फ declare हुआ है तो इसके अंदर ये दो functions है और दोनों के दोनों के है abstract ठीक है तो ये एक interface class है अब इसको use कैसे करते हैं इसको use हम करते है implement के keyword के साथ कि जैसे हम class A में class B को inherit करना हो तो हम लिखते है class A extends class B तो अगर हमने animal के interface को class A में use करना है तो हम लिखेंगे class A implements class animal ठीक है तो ये हो गया हमारा interface अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो subscribe करें